हेलो फंट वागा थे आपका मेरे चैनल सेलेशन पॉइंट में आज के वीडियो में हम एक से पंद्रा माई के इंपोर्टेंट करेंट अफेर डिसकस करेंगे तो फ्रेंट्स अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और उसके बगल में वन्यों वेबल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि जो भी नए वीडियो में अप्लोड करूँ उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंसता रहे तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पॉइंट है उडिसा के एक परिक्षण रेंज से अभ्यास हाई स्पीड एक्स्पेंडेबल एरियल टार्गेट हीट का सफलता पूर्वक उडान परिक्षण किया तो ये परिक्षण किया है भारत ने बाला सोर के चांदीपूर में इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज या आई टी आर से रक्षा नुसंदान और विकास संगटन डियार्डियों के द्वारा परिक्षण किया गया इसे विविन राडार और इलेक्ट्रो आप्टिक प्रडालियों द्वारा ट्रैक किया गया था नेक्स पॉइंट है कांस फिल्म फेस्टिवल शुरू हुआ तो ये फ्रांस में शुरू हुआ है सिनेमा की दुनिया के सबसे प्रितिस्टित अंतरास्टिय आयोजनों में एक है ये जो कांस फिल्म महत सो होता है ये फ्रांस में शुरू हो गया है सूचना और प्रसारन सच्चिव अमित खरे कान में भारतिय प्रतिनी दमंडल का नेतरत करेंगे और भारतिय पवेलियन का उधगाटन करेंगे कांस 2019 के लिए मैक्सिकन फिल्म निर्माता अलेजांद्रो गोंजा लेज इना रेतू को जूरी अध्यक्ष नामित किया गया है और जो कांस महत्सो है इसकी स्थापना 1946 में अंतर अस्टिय फिल्म महत्सो के रूप में हुई थी नेक्स्ट पॉइंट है LIC Mutual Fund CEO के रूप में न्यूक्त किया गया तो इनका नाम है दिनेस पैंग्टेई को LIC Mutual Fund ने कंपनी का मुखे कारेकारी अधिकारी यह CEO न्यूक्त किया है पैंग्टेई, LIC समों के निजी, एक्क्यूटी डिवीजन, LIC, HFL, AMC में निदेशक और CEO थे LIC Mutual Fund के स्थापना 20 अप्रेल 1989 को भारत के LIC द्वारा की गई थी नेक्स्ट पॉइंट है RBI ने एक करुण रुपे का जुर्बाना लगाया नैनिताल बैंग पर भारते रिज़र बैंग ने इस संबंद में जारी किये गए विशिस्ट निर्देशों के बावजूद NPA होता है इसे कहते है नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स या गयर निस्पातित परिसंपत्ती पहचान प्रक्रिया को पूरी तरह से स्वचालित करने में अपने विफ़लता के लिए नैनिताल बैंग पर एक करोड रुपे का मौधरिक जुर्माना लगाया है नेक्स्ट पॉइंट है ट्रेवल पोर्टल गो बीवो के साथ हाथ मिलाया ICICI बैंग ने ICICI बैंक ने ओनलाइन ट्रेवल बुकिंग पोर्टल गो बीवो के साथ से ब्रांडेड बहु मुद्रा कार्ड लाँच करने की घोशना किये कार्ड में 20,000 रुपे तक के लाब भी शामिल है जिसमें गो बीवो की तरफ से 15,000 रुपे के गिफ्ट वाउचर भी शामिल है इसके अत्रिक्त ग्रहकों को न्यूंतम 1000 डॉलर लोट करने पर मुद्रा रुपांतरंड देपर 40 पैसे की छूट मिलती है पहली बार नाबार्ड ने क्रशी ग्रामीन स्टार्टप के लिए 700 करोड रुपे के वेंचर कैपिटल फंड की घोशना की है नाबार्ड का जो फुल फॉर्म है यह होता है नेशनल बैंक फॉर एग्री कल्चर एंड रूरल डेवलप्मेंट निक्रशी और ग्रामीन के इंदरत स्टार्टपस में एकुटी निवेश के लिए 700 करोड रुपे के वेंचर कैपिटल फंड की घोशना की है नाबार्ड अब तक अन्य धनराश्व में योगदान दे रहा है और ये पहली बार है कि ग्रामीन विकास बैंक ने स्वयम का एक कोश सुरू किया है नाबार्ड के अध्यक्षे हैं हर्ज कुमार भानवाल और इसका मुख्याले है मुंबई और नाबार्ड की जो स्थापना होई थी वो होई थी 12 जुलाई 1982 में नेक्स्ट पॉइंट है IPS अधिकारी जिन्नोंने मैकेन इंस्टिटूट अवर्ड प्राप्त किया उनका नाम है चाया शर्मा कुख्यात निर्भेया ग्यांग रेप और हत्या मामले की जाँच टीम का नेत्रत करने वाली IPS अधिकारी छाया शर्मा को सौर्य और नेत्रत के लिए 2019 मैकेन इंस्टिटूट अवर्ड से समानित किया गया है यह पुरुसकार उन वेक्तियों को दिया जाता है जो मानवा अधिकार, मानविय करुणा, नयाय स्वतंतरता और मानविय समान की ओर से साहस दिखाते है नेक्स्ट पॉइंट है मर्सेडीज के लुइस हैमिल्टन ने स्पैनिश ग्रांड प्री जीटी मर्सेडीज के लुइस हैमिल्टन ने बार्सिलोना, स्पैन में स्पैनिश ग्रांड प्री जीती और फॉर्मूला वन विश्व चैंपियन्शिप के शीर्स पर पहुँच गए है स्पैनिश के बी बोटास दूसरे स्थान पर रहे हैं, जबकि रेड बुल्स के एम वेरेस्टा पेंट तीसरे स्थान पर रहे है लुइस हैमिल्टन ने 2019 बहरीन और चीनी ग्रांड प्री भी जीती थी मैंचेस्टर सिटी ने प्रीमियर लीग 2019 का खिताब जीता, फुटबॉल मैंचेस्टर सिटी ने 2018-19 सत्र का फाइनल जीतने के साथी अपना चौथा प्रीमियर लीग खिताब फुटबॉल जीता है मैंचेस्टर सीटी ने ब्राइटन के खिलाफ 4-1 की जीत तर्च करते हुए 98 अंक अर्जित किये जिबकि खिताब की दोड में करीवी लिवरपूल 97 अंकों के साथ दूसरे स्थान पर रही है मैंचेस्टर सीटी ने 2011-12, 2013-14 और 2017-18 में भी ये खिताब जीता है 2009 में मैंचेस्टर यूनाइटेट के बाद लगातार खिताब जीतने वाली वे पहली टीम है नेक्स पॉइंट है वंडे में सरवादिक विकेट लेने वाली स्पिनर बनी सना मीर पाकिस्तान की ओफ स्पिनर सनामीर 147 विकेट लेने के बाद इतिहास में सबसे सफल महिला वंडे स्पिनर बन गई है उन्होंने किसी एक दिवसिय अंतरास्टिय वंडे क्रिकेट में स्पिनर द्वारा सरवादिक विकेट लिये है नेक्स पॉइंट है किवदांती याया टॉरे फुटबॉल से सेवा निवरति की घोशना की ये मैंचेस्टर सिटी के है पूर मैंचेस्टर सिटी और बारसेलोना के मिट फिल्डर याया टॉरे ने अधिकारिक तोर पर फुटबॉल से अपनी सेवा निवरति के घोशना की है टॉरे ने दो लॉलिगा और 2009 चैंपियन्स लीग हिताब जीते टॉरे ने आइवरी कोस्ट के लिए खेलते हुए 2015 अफरीका कप ओफ नेशन्स भी जीता उन्हें 2011, 12, 13 और 2014 में अफरीकी फुटबॉलर आफ दे एर नामित किया गया था नेक्स्ट पॉइंट है इगोर स्टीमैक भारतिय फुटबॉल टीम के कोच बने ये क्रोईशिया के है All India Football Federation की टेकनिकल कमिटी द्वारा पद के लिए सफारिश करने के बाद क्रोईशिया के पूर्व अंतर रास्टी और प्रबंधक इगोर स्टीमैक को भारतिय पुरुष टीम के कोच के रूप में नियुक्त किया जाएगा श्यामा थापा की अद्धक्षिता वाली समिती ने पद के लिए चार उम्मीदवारों स्टीमैक, अलबर्ट रोका, हकनान और ली का साक्षतकार लिया और स्टीमैक का चयन किया है नेक्स्ट पॉइंट है चैन्नाई सुपर किंग्स को एक रन से हरा कर IPL 2019 जीता तो ये जीता मुंबई इंडियन्स नहीं हैदराबाद में रोमांच कारी फाइनल में चैन्नाई सुपर किंग्स को एक रन से हरा कर मुंबई इंडियन्स चौथी बार IPL विजेता बनी है अब IPL 2019 के कुछ आकणे हैं उनको देख लेते हैं एक बार Orange Cap Sunrisers हैदराबाद के David Warner ने सबसे ज़्यादा रन बनाए 12 मैचों में इन्होंने 692 रन बनाए Purple Cap चन्नाई सुपर किंग्स के इमरान ताहिर ने सबसे अधिक विकेट लिए 17 मैचों में 26 विकेट लिए Sunrisers हैदराबाद के Johnny Bearisto व्यक्तिगत स्कोर इनका 114 रन रहा Next Point है विश्यू की पहली एक मात्र महिला क्रिकेट पत्रिका Crick Jones का विमोचन हुआ विश्यू की पहली एक मात्र महिला क्रिकेट पत्रिका Crick Jones का उद्गाटन भारतिय टीम की उपकप्तान स्मृतिमंधाना के प्रमुक लेग के रुपे प्रकाशित किया गया यह एक ऐसा एकल समाधान है जो विश्यू रूप से महिलाओं की क्रिकेट की दुनिया से अपडेट है लेग समाचार साक्षातकार आदिप्रदान करता है पत्रिका के प्रकाशक यस लाहोटी है विश्यू प्रवासी पक्षी दिवस 11 माई को मनाया जाता है 2019 में विश्यू प्रवासी पक्षी दिवस 11 माई को मनाया गया और 12 अक्टूबर को मनाया जाएगा विश्यू प्रवासी पक्षी दिवस 2019 का विशय था जो 2019 में 11 माई को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया उसका विश्य था अंतरास्टिय नर्स दिवस ये 12 माई को मनाया जाता है 12 माई को विश्व भर में अंतरास्टिय नर्स दिवस मनाया जाता है इसे Florence Nightingale की जैनती के रूप में मनाया जाता है 2019 अंतरस्टिय नर्स दिवस का जो विशय था वो था Nurse Advise to Lead Health for All नेक्स्ट पॉइंट है पद्मशरी पुरुसकार से सम्मानित भूजपुरी गायक का निधन हो गया उनका नाम था हीरालाल यादव इन्हें जन्वरी 2019 में देश का चोथा सर्वोच नागरिक पुरुसकार पद्मसरी पुरुसकार मिला 2015 में उन्हें संगीत के छित्र में उनके योगदान के लिए यश भारती सम्मानित से भी सम्मानित किया गया था नेक्स्ट पॉइंट है बोइंग उत्पादन सुविधा में भारतिय वायुसेना को सौब दिया गया है एर मार्शल एस बुटोला ने भारतिय वायुसेना का प्रतिनिधित्य किया और प्रताप अपाचे को सुविकार किया एयर चीफ मार्शल बीरेंद्र सिंग धनुवा भारतिय वायुसेना के एयर स्टाफ के वर्तमान प्रमुख है नेक्स्ट पॉइंट है नई हीट सेंसिंग साब की प्रजाती की खोच की गई है पुणे स्टित इंडियन इंस्टिटूट ओफ साइंस एजुकेशन एंड रिसर्च की टीम ने एक अद्वतिय हीट सेंसिंग सिस्टम के साथ लाल भूरे रंग के पिट वाय पर साब की एक नई प्रजाती पाई है ये भारत में पिछले सत्तर वर्सों में पहली है अरुणांचल प्रदेश के आधार पर इस प्रजाती का नाम त्रिमेरे सुरस अरुणांचलेंसिस रखा गया जहां इसकी खोच की गई थी इससे अरुणांचल प्रदेश एक मात्र राज्य है जिसके नाम पर पिट वाय पर है नेक्स्ट पॉइंट है रास्टिय प्रद्योगी की दिवस ग्यारा मई को मनाया जाता है जलवायू अपातकाल की घोशना करने वाला दूसरा देश बना आयरलैंड आयरलैंड ने अपने देश में जलवायू अपातकाल घोशिक किया है वे ऐसा करने वाला ब्रिटेन के बाद दूसरा देश है ब्रिटेन की संसद ने एक मई को बड़े पैमाने पर प्रती कात्मक प्रस्ताव पारित किया था जिससे वे जलवायू आपातकाल की घोशना करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया था ये कदम स्टी नेशन रेविलियन इन्वार्मेंट कैम्पेंड गुर्प दौरा लंदन में 11 दिनों के सड़क गरोध प्रदर्शन के बाद लिया गया और डब्लिन आयरलेंड की राजधानी है वयापारियों के लिए भारत का पहला UPI बहीखाता लाँच किया ये लाँच किया भारत पे ने अंतरप्रांती UPI QR कोट के माध्यम से व्यापारियों के लिए भुकतान सक्षम वाला भारत का पहला Fintex स्टार्टप भारत पे एक नए एप के साथ व्यापारी सेवाओं में अपनी घोशना की UPI Payments के साथ एप अव्यापारियों को उनके पूरे वही खाते को प्रवंदित करने और यहां तक की प्राप्तियों और भुकतानों को मूल रूप से नोट करने की अनुमती देता है Next Point है संयुक्त राष्ट के 17 नए SDG Advocates में चुना गया है अभिनेत्री दिया मिर्जा को भारती अभिनेत्री दिया मिर्जा और अली बावा के प्रमुक जैक मा संयुक्त राष्ट महासचिव एंटोनियो गुटेरस द्वारा नियुक्त 17 वैश्विक सारवजनिक हस्तियों में है जो महत्वा कांग्शी सतत्विकास लक्षियों के लिए कारिवाई करने और वैश्विक राजनीतिक इच्छा शक्ति को मजबूत करने के लिए नए अधिवक्ता है नेक्स पॉइंट है स्टार ओन हॉलिवड वॉक ओफ फेम प्राप्त किया अभिनेत्री एनी हैथवे ने ओसकर विजेता अभिनेत्री एनी हैथवे को लॉस एंजल्स अमेरिका में स्टार ओन हॉलिवड वॉक ओफ फेम के साथ समानित किया गया नेक्स्ट पॉइंट है तमिल उपन्यासकार और साहित अकादमी पुरुसकार विजेता का निधन इनका नाम था थोपिल मुहमद मीरान नेक्स्ट पॉइंट है भारतिय सेना ने 2019 को गोशित किया है और युद्ध के हता हतों पूर्व सैनिकों और सेवारत सैनिकों के परिजनों तक पहुँशने की योजना बनाई है ताकि उन्हें वित्तिय लाप, कल्यान कारी युजनाए और पेंशन से समस्याओं का हल करने में मदद मिल सके थल सेना अध्यक्ष है जनरल विपिन रावत नेक्स्ट पॉइंट है डबलू टीयो की विकास सील देशों की मंत्रिस्तरिय बैठक आयोजित की गई, नई दिली में आयोजित की गई नेक्स्ट पॉइंट है ऑस्ट्रेलियाई उडान वाहक कंटास ने दुनिया की पहली शून ने अपसिस्ट वाणिजिक उडान संचालित की है आस्ट्रेलियाई उडान वाहक कंटास ने सिड्नी से एडिलेट तक दुनिया की पहली शूर ने अपसिस्ट वाणिजिक उडान संचालित की है यह मिश्रुखाद पुनाय उप्योग या पुनाय चक्रर के माध्यम से सभी कच्रे का निप्टान करती है आस्ट्रेलियाई एरलाइन कंटास ने 2020 के अंत तक 100 मिलियन एकल उप्योग वाले प्लास्टिक को खत्म करने की और 2021 के अंत तक एरलाइन के 75 प्रतिशक कच्रे को कम करने की भी योजना बनाई है आस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा और मुद्रा है आस्ट्रेलियाई डॉलर नेक्स्ट पॉइंट है फेस्बुक ने वाटसब पेमिंट के लिए आधार केंदर के रूप में चुना लंदन को चुना फेस्बुक ने भारत और देशों में मॉबाइल मैसेजिंग प्लेटफॉर्म पर अपने डिजिटल भुकतान सेवा शुरू करने से पहले वाटसब पेमिंट के वैश्विक रूल आउट के लिए लंदन को केंदर के रूप में चुना है वाटसब डिजिटल भुकतान सेवा पर ध्यान के इंदरित करने के लिए लंदन में लगबग 100 लोगों को कारे रत करेगा और अतरिक्त ओपरेशन स्टाफ डबलिन में कारे रत होगा नेक्स्ट पॉइंट है पाच्वा संयुक्त रास्ट वैश्विक सडक सुरक्षा सप्ता छे से बारा मई छे से बारा मई 2019 तक मनाया गया यह दो वर्ष में एक बार मनाया जाता है सडक सुरक्षा सप्ता का विशे था लीडर्शिप फॉर रोट सेफ्टी नेक्स्ट पॉइंट है ब्रिटिश खिलाओना रिटेलर हेमलीस का अधिग्रहन किया RIL ने RIL या Reliance Industries Limited ने एक नकत सौदे में ब्रिटिश खिलाओना रिटेलर हेमलीस का अधिग्रहन कर लिया है RIL ने 67.96 मिलियन पाउंड लगबग 620 करोड रुपए में हेमलीज का अधिग्राइन किया है इस घोशना के साथ Reliance Co. Himlees Global Holding Limited के 100% से मिल जाएंगे नेक्स्ट पॉइंट है वित्य वर्ष 2018-19 में बैंक रण में वरदी 13.2% तक की है वित्य वर्ष 2018-19 में बैंक रण में 13.2% तक की वरदी हुई है जबकि पिछले वित्य वर्ष में ये वरदी 10.3% थी ये मुखे रूप से सेवाओं और खुद्रा छेत्र के लिए रण द्वारा साहता प्राप्त है नेक्स्ट पॉइंट है आर्कर्टिक काउंसिल के लिए परवेखशक के रूप में पुनाचैनित किया गया भारत को एक परिवेक्षक फूरम आर्कर्टिक काउंसिल के परिवेक्षक के रूप में पुनाचैनित किया गया है रोवी नेमी फिल्लैंड में आयोजित ग्यार्मी आर्कर्टिक काउंसिल की मंतरी स्तरिय बैठक के दोरान ये निर्ने लिया गया परिशद ने अंतर रस्टिय समुद्री संगठन आईयमो को एक नया परिवेक्षक भी न्यूक्त किया स्वीडन में आयोजित किरुना मंत्री इस्तरिय बैठक के दोरान 2013 में भारत को सफलता पूर्वक परिवेक्षक का दर्जा मिलाए भारत का अपना आर्केटिक अनुसंदान स्टेशन हिमादरी 2008 से स्वालबार्ड नार्वे में है आर्केटिक परिशत एक उचिस्तरिय अंतर सरकारी संगठन है जो 1996 में आर्केटिक राजियों के बीच सहयोग समन्वे और बादचीत को बढ़ावा देने और आर्केटिक पर्यावरण की रक्षा करने के लिए स्तापित किया गया था जो आर्केटिक परिशत आठ परिध्रूविय देशों से बना हुआ है उन देशों का नाम है नार्वे, सुईडन, फिल्लैंड, आइसलैंड, डेनमार्क, कनाड़ा, अमेरिका और रूस नेक्स्ट पॉइंट है नकसल विरोधी महिला कमांडो यूनिट की पहली तैनाती 36 गड़ में की गई 36 गड़ पुलिस ने पहली बार डिस्ट्रिक कमांड गार्ड में महिला कमांडो को अपने अग्रिम पंक्ती के नकसल विरोधी दल में शामिल किया है 36 गड़ के मुख्य मंत्रिय हैं भूपेश बगेल और राजिपाल हैं आनंदी बेन पटेल नेक्स्ट पॉइंट है रविंद्र नाट टैगोर की 158 वी जैनती का उत्साः रविंद्र नाट टैगोर भारत के पहले नोबल पुरशकार विजेता जिनोंने बंगाली साहिते और संगीत को पुनर जीवित किया ये एक सिक्षा विद भी थे जिनोंने शांती नीगेतन में विश्व भारती विश्व विद्यालाई की शुरुवात की तता इस प्रक्रिया में परम परागत सिक्षा को चुनौती दी रविंद्र नाट टैगोर की जैनती को पोचिस बोई शाक 2019 के रूप में भी जाना जाता है नेक्स्ट पॉइंट है पेट्रोलियम संडक्षन अनुसंदान संग ने समझोता ग्यापन परहस्ताक्षर किये तो पेट्रोलियम संडक्षन अनुसंदान ने टैफे ये एक ट्रैक्टर निर्माता कंपनी है इसका फुल फॉर्म है ट्रैक्टर निर्माता ट्रैक्टर एंड फॉर्म एक्क्विपमेंट नेक्स्ट पॉइंट है भारतिय मिर्च के निर्यात के लिए प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किये भारत और चीन ने वाड़ेज सचिव अनूप वधावन और जनरल अड्मिनिस्ट्रेशन ओफ कस्टम्स ओफ चाइना के उपाध्धक्ष लीगुओ ने क्रश उत्पादों की निकासी के लिए लंबित भारतिय अनुरोत के व्यापार संबंदी मुद्दों पर चर्चा करने के लिए नई दिली म एक बैठक की और भारत से चीन तक मिर्च भेजने के निर्यात के लिए एक प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किये चीन की राजधानी बीजिंग मुद्रा रैन्मिन्बी राश्रुपती जी जिनपिंग नेक्स्ट पॉइंट है फेक न्यूस कानून पारित किया सिंगापुर न एक मिलियन डॉलर जो कि 5.12 करोण से अधिक तक का जुर्माना हो सकता है कानून सरकार को फेस्बुक और ट्विटर जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को निर्देशित करने का अधिकार देता है ताकि वे फरजी खबरें मानने या सुधारने वाली सामगरी को हटा सके नेक्स्ट पॉइंट है नकारात्मक दरस्टी कोड के साथ येस बैंक की रेटिंग को कम किया गया ये कम किया इंडिया रेटिंग नेक्स्ट पॉइंट है एयर टेल यूजस भारत में अपने वी सैट संचालन को संयोजित करेंगे सुनील मित्तल के नेतरत में तेली कॉम प्रमुक भारती एयर टेल और यूजस कम्यूनिकेशन्स इंडिया एचसी आईल ने भारत में अपने वी सैट मीन्स वेरी स्मॉल अपर्चर टर्मिनल उब्रय संचार संचालन को संयोजित करने का निर्नलिया है लेन देन संबंदित अधिकारियों द्वारा अनुमोधन के आधीन है वी सैट उपग्रहों का उपयोग कर डेटा सेवाओं के प्रावधान को संदर अभित करता है और इसका उपयोग बैंकों और एटियम द्वारा बड़े पैमाने पर किया जाता है संयोग तिकाई में यूजस के पास अधिका समस्याओं के कारण निधन हो गया वै 99 वर्ष के थे मिश्रा ने 1949 में कटक में रावेन शाह विशुवे द्याले में लक्चरर के रूप में अपना करियर शुरू किया था नेक्स्ट पॉइंट है आधुनिक विदी सिक्षक के जनक का निधन इनका नाम था एनार माधो मेनन एक सिक्षा विद स्कॉलर और भारत में आधुनिक विदी सिक्षा में अग्रणी योगदान करने वाले प्रोफेसर एनार का निधन हो गया वै 84 वर्ष के थे एनार माधो मेनन को सारवजनिक सिवाओं में उनके उत्करस्ट योगदान के लिए 2003 में पदमिस्री से समानित किया गया था नेक्स्ट पॉइंट है विदाजन के पहले इतिहास के लेखक का निधन उनका नाम था प्रोफेसर क्रपाल सिंग 1954 में एक संग्रे का निर्मान शुरू करने वाले विदाजन के पहले इतिहास के लेखक प्रोफेसर क्रपाल सिंग का पंचान में वर्ष की आयो में चंडीगड में निधन हो गया उन्होंने 1903 में खालसा कॉलेज अमरत सर में एक युगा व्याख्याता के रूप में विवाजन की इतिहास लेखन में अपनी यात्रा शुरू की थी नेक्स्ट पॉइंट है मुंबई में RBI के वित आयो की बैठक की RBI के गवर्नर शशिकान दास और वित आयो के अध्यक्ष N.K. सिंग है नेक्स्ट पॉइंट है WCO के एशिया प्रैसान छेत्र के सीमा सुल्क प्रशासन के छेत्रिय प्रमुखों की बैठक आयोजित की गई ये बैठक संपन्नुई कोची में केंद्रिय अप्रत्यक्षकर और सीमा सुल्क बोर्ड CBIC ने कोची में विश्व सीमा सुल्क संगठन WCO के एशिया प्रैसान छेत्र के सीमा सुल्क प्रशासन के छेत्रिय प्रमुखों की दो दिवसिय बैठक आयोजित की इस बैठक की अध्यक्षता CBIC के अध्यक्ष श्री प्रणव कुमार दास ने की केंद्रिय अप्रत्यक्षकर और सीमा सुल्क बोर्ड भारत सरकार के वित्र मंत्राले के अधीन राजसुवभाग का एक हिस्सा है MNRE ने अक्षय उर्जा छेत्र के हित धारकों के साथ आयोजित की चिंतन बैठक MNRE क्या है ये एक नवीन और नवी करणिय उर्जा मंत्राले है इसने अक्षय उर्जा छेत्र के हित धारकों के साथ एक चिंतन बैठक आयोजित की इस बैठा की अद्धक्षता सच्यू, MNRE आनंद कुमार ने की थी और इसमें प्रमुक, RE डेवलपर्स, उपकरण निर्माताओं, फाइनेंसरों, नियामकों, थिंग टैंक, उद्योग नियकायों और कौशल विकास करता के प्रतिनिधियों सहीत, नवी करणिय उर्जा, छेत मानो संसाधन विकास मंत्राले या NIOS के रास्टिय मुक्त विश्व विद्याले संस्थान और महारास्ट सरकार के सारवजनिक स्वास्त विभाग, जिसे कहते हैं NHMPH के रास्टिय स्वास्त मिशन ने मुंबई में एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये जोता ग्यापन, National Institute of Open Schooling के माध्यम से रास्टिय स्वास्त मिशन के स्वास्त सेवा प्रदाताओं को व्यवसाईक कारेक्रमों की पेशकस करने पर केंदरेता है नेक्स्ट पॉइंट है, विस्व रेड क्रॉस दिवस आठ मई को मनाया जाता है विस्व रेड क्रॉस दिवस जिसे रेड क्रीसेट डे के रूप में भी जाना जाता है हर वर्ष आठ मई को मनाया जाता है, यह उन सभी स्वायम सिवकों के लिए एक सौ में संकेत है जिन्होंने अवपीडन या जरूरत में लोगों के लिए अदुतिय योगदान दिया है उनके द्वारा चुना गया 2019 का विशय था विशय हैश लव नेक्स्ट पॉइंट है जगजीत पावडिया को अंतरास्टी नार्कोटिक्स कंट्रोल बोर्ड में पुना चैनित किया गया भारत की जगजीत पावडिया हैं ये भारत की है भारत की जगजीत पावडियों को संयुक्त रास्ट आर्थिक और सामाजिक परिशत द्वारा अंतररास्टी नार्कोटिस कंट्रोल बोर्ड आई एन सीबी में पांच वर्स के कारेकाली के लिए सबसे अधिक वोटों के साथ पुना चैनित किया गया है उन्होंने इस पत के लिए चीन के उम्मिदबार हाउव वेई को हराया है नेक्स्ट पॉइंट है पूरो बिलियर्ड्स खिलाडी का निधन उनका नाम था डेरिक सिप्पी पूरो भारती क्यू खिलाडी कोच और प्रशासक डेरिक सिप्पी का दिल का दोरा पढ़ने के कारण मुंबई में निधन हो गया वे हाली में चंडीगड में एशियाई अंडर 21 बॉइज स्नूकर और एशियन महिला स्नूकर टूर्नामेंट में भारतीय टीम के कोच थे नेक्स्ट पॉइंट है जिसे एक माई 2019 से लागू किया गया अधिनियम के अंतरगत राजि में दुकाने और अन्य व्यवसाय 24 घंटों के लिए खुली रहेंगी नेक्स्ट पॉइंट है भारती बॉली बॉल टीम के कोच के रूप में नियुक्त किया गया ड्रेगन मीहे लोविक को अभी इसका सेकेंड पार्ट है जो की नेक्स्ट वीडियो में आएगा तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करें थैंक्यू फ्रेंट्स